दोस्तो नमस्कार एक वार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सौरव एकडमी पर दोस्तो आज हम जानेंगे उत्तर परदेश माधिमिक शिक्षा सेवा चेयन बोर्ड परियाग राज तो यूपी पीजिटी सिक्षक बनने के लिए आपको किन यूग्यताओं की जरूरत होती है वो हम जानेंगे यदि आप यूपी पीजिटी के तयारी करना चाहते हैं एक्जाम देना चाहते हैं और अध्यापक बनना चाहते हैं यूपी पीजिटी में जो कक्षा 11 और 12 को पढ़ाते हैं तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही म परिक्षा कैसे होती हैं किन-किन चीजों को हमें ख्याल रखना होता है तो चैनल को सब्स्राइब कर लिए बैल अकर प्रेस कर लिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो को तो यह पिछले वर चाहते हैं तायारी करना चाहते हैं तो सबसे पहले भी जो देख लिजी दोस्तों आपका जो ऑप्र योपी प्जिटि के लिए यहां TGT के लिए आपका जो application होता है वो online होता है आपको physical mode में कुछ नहीं होता आपको जो भी application form होता है आपका online आपको आवेधन करना होता है इसके लिए दूसरा दोस्तो प्रतेक समवर के प्रतेक विश्य के साप्यक्ष एक ही आवेधन सुकर किया जाएगा मान लीजे यदि आपका subject political science है तो आप cable AP एक ही application form भर सकते हैं यदि आप एक से ज़्यादा application form भरते हैं तो आपका form जो है reject हो जाएगा और यदि आपके पास दो subject से MA है master आपने दो subject से क्या हुआ है यो योगेता रखते हैं आप दो subject से वह मैं आगे चलके बताँगो कौन-कौन सी योगेता हैं कि subjects के अंदर कुछ most important जो popular subjects हैं उनकी योगेता हैं हम discuss करेंगे आगे चलके वीडियो में तो चैनल पर बने रहेगा वीडियो पर बने रहेगा में जो प्रशन होते हैं 125 लगवग प्रशन होते हैं 125 प्रशन का आपको जवाब देना होता है लेकिन उसमें कोई negative मार्किंग नहीं होती है यह सबसे बड़ा plus point है इसका और उसके बाद किसी भी आरक्षन का लाव उत्रपरदेश के निवासी के लिए यह अनुमाननी है पचात उसमें किसी प्रकर्कर्शन शूदर नहीं किया जाएगा तो यदि आप अप्लिकेशन समिट कर रहे हैं तो आप यह ध्यान रखिएगा कि आपने जो डिटेल्स भरी हैं फॉर्म फिल करते समय वह बिल्कुल एकुरेट हैं करेक्ट हैं अप्टू मार्क हैं जो आपक प्रकिके अंदर कम पूरा नो डिटेल वाली चीजें आपकी वह मैं आपको बता रहा हूँ आविदान शुल्क को होता है दोस्तो यदि आप समय वर्ग से हैं समय जनररल के टेगरी से हैं तो आपको 700 रुपे करना होता है और उनलान प्रोसेसिंग करने होती है तो खुल मिल से हैं तो आपको 650 रुपए पे करना होता है 600 रुपए आपका अविधन शुल्ख और जो ऑनलाइन प्रसेसिंग फी से वह आपका 50 रुपए यदि आप ओवी सी कैटेग्री से हैं तब आपको 700 रुपए पिलस 50 यानि 700 रुपए उसी प्रकार यदि आप SCHT से हैं तो चित जन जाती यानि schedule ST से हैं तब आपको 200 रुपए प्लस 50 रुपए प्रसेसिंग फीस तो 200 रुपए आपको पे करना होता है बाकी के जिए जो कैटेग्रीज है वह आप देख सकते हैं यापर उसके बाद जो दोस्तो इसका जो age limit होती है वो आपको 1 जुलाई 2022 को 21 वर्ष से कम ना हो यानि minimum जो age होती है इसके इंदर वो 21 वर्ष होती है आपकी आप कम से कम 21 वर्ष की आयो प्राप्त कर लें जो भी आपकी जो form submit करने की last date है वो आपकी मानी जाती है आपकी total age महां से calculate की जाती है यदि आप जो form भरने की exam form भरने की जो online form भरा जाएगा application form यदि उसकी last date पे अगर आप 21 साल के हो जाते हैं तब इस post के लिए आप eligible form fill up करने के लिए और जो maximum age होती है दोस्तों वो करीब 40 के असपास की होती है इसकी और उसके बाद जो तो आपका जो बेतन नाम है जो आपकी salary जो होगी प्रवक्ता संवर्ग के लिए वो 47.600 से एक लाके क्यावनाजार रिक्सो पे लेवल आपका 8 होता है grade पे आपका 4800 होता है काफी decent salary है उसके बाद जो important point है दोस्तों इसके अंदर वो आपका परिक्षा के अंदर है परिक्षा के अंदर दोस्तों जो यूबीक के अंदर ही आपकी परिक्षा जो है आयूजित की जाएगी और जो परिक्षा जो आपकी आयूजित की जाती है वो आपकी OMR sheet पर यानि multiple choice questions होते है आप पेपर पर देना होते हैं आपको online इसका exam नहीं होता है आपको application online submit करना होता है लेकिन आपका जो exam होता है वो offline होता है OMR sheet के उपर तो जितने भी जनपत केंद्र, मुख्याले केंद्रे जो board निवधारित करता है 75-iego 75 कatin के इंद्र तो सो है आयूबीत की जाती है आप जान लेते हैं इसकी भर्ती भरती परिकरिया है दोस्तों सबसे पहले होता है एक लिखित परिक्षा जिसका जो वेटेज होता है वो 85 परतिशत होता है यानि 85 परतिशत का जो वेटेज होता है लिखित परिक्षा का यानि जो आप प्रशिन पत्र जो हल करेंगे परिक्षा का उसका जो वेटेज है वो 85 प नहीं पोशे जाते हैं जो भी आप तोपिक त्यार करके जाते हैं जो भी किसी सब्जेक्ट से आप तो उसका कोई भी टॉपिक एमएड नहीं कर रखी है और बेट नहीं कर रखी है तो भी आप इलिजिबल है इस परिक्षा को देने के लिए लेकिन आपको जो पांच प्रतिशत अंग है वो आपको नहीं मिलेंगे आप उनसे वन्चित रह जाएंगे उसके बाद दोस्तों उसकी चैन प्रिक्रिया क्या है चैन प्रिक्रिया जैसे मैं आपको बताया लिखित परिक्षा जो होती है वो 425 अंक की होती है आपका जो सक्षतकार है वो आपका 50 अंक का होता है और जो 25 अंक होते हैं आपके जो मैं आपको बताया जो 5% है उसमें M8, B8 PhD वगर आपके पास है तो आपको edge मिल जाता है यहाँ पर तो कुल मिला करके आपको 500 अंक में से आपकी जो है merit तयार की जाती है आपको कोशिश करनी है यदि आपके पास BA damage नहीं है PhD नहीं है तो आप कोशिश करिए आपका जो लिखित परिक्षा है 425 अंक का आप इसमें maximum जितने ज़्यादा से ज़्यादा आप marks ला सकते हैं वो लाने की कोशिश करिए यदि आप civics subject से हैं political science subject से हैं तो उसकी तैयारी हम आपको अपने चैनल पर करवाएंगे पूरी complete तैयारी करवाएंगे आपको शोन्य से लेकरके selection तक हम आपको पहुँचाएंगे इस बात की हमारी guarantee है तो चैनल को subscribe कर लिजे, bell icon press कर लिजे क्योंकि important videos हमारी informative videos आती रहती है UP PGT की परिक्षा के संधर्व में हमारा जो अगला है important point वो है लिखित परिक्षा वो हमने अभी उपर discuss कर लिया है 425 अंको का एक परशिन पतर होता है लगबग उसमें 125 परशिन होते हैं और प्रतेक परशिन जो होता है आपका 3.4 अंक का होता है तो 3.4 आप multiply करेंगे 125 से तो आपका 425 अंक आ जाएंगे यानि प्रतेक सही उतर के लिए आपको 3.4 अंक दिये जाते हैं और गलत उतर के लिए कोई negative marking नहीं है दोस्तों इसके अंदर तो बहुती सुनहरा मौका है अच्छा मौका है यह यह आप UP PGT की परिक्षा के तयारी करने जा रहे हैं और इसमें दूसरा benefit यह है कि आपको BAD की अनिवार्यता नहीं है इसके अंदर दूसरा है समय अवदी आपके जो लिखित परिक्षा होगी 125 परिक्षणों को आपको जो हल करना होगा वो निर्धारित समय जो है इसका दो घंटे का है दो घंटे के आपके परिक्षा होगी और परिक्षण का स्वरूब देखिए दोस्तों वो MCQ वेज्ड होते हैं multiple choice question होत यदि आप परिक्षा में अच्छे नम्बर ला जेते हैं लिखित परिक्षा में 425 में सापर इम moyenne में आ जाते हैं तब आपकी interview के लिए झो है list दियार की या तो इसमें आपको अच्छा प्रद्रशन करना होता है लिखित प्रडिक्षा के अंदर, इंट्रिव्य में आने के लिए, और इंट्रिव्य में आने के लिए आपको, बहुत ज्यादा मेहनत करनी होती है इसके अंदर, यदि आप political science सब्जक्ट से हैं, सोचना है को आपको कुछ करने की जुर्थ ना है आपका सेलक्षन हम निश्रित कर Woo अपस चैनल को सunku कर लिए चैनल के साथ डूरे रहेए उसके बाद है आपका परिक्षा तिति की सूचना है आपको आवता होव कटी है। आपके परिक्षा की तिति है ऑग्जां GO बढ़ने के बाद करीब करीब जब एक्जाम डेट डिकलेर होती है श्रेडियूल जारी होता है तो करीब करीब आपको डेट से दो महिने का समय मिलता है डेट से दो महिने पहले जो है आपको सूशित कर दिया जाता है कि आपकी जो एक्जाम डेट है जो श्रेडियूल है वो क CC, OBC वगर रहा से, यहां EWS 카ategory से हैं. तो आपको कुछ यह interview के समय पर कुछ performance देने होते हैं. इन performance, जो परफॉर्माज हैं, उसके अंदर आपको, जो है, अपना जो documents से बनाने होते हैं. उसके बाद कुछ इस dorm Es払 fal. से जितने भी subjects होते हैं आपका जो है बालिक वर्ग है और उपर जो है आपका बालक वर्ग है उसके बाद है दोस्तों प्रवक्ता पाधेतु शेश्डिक आहत है जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है अब आपकी लिजिबिलिटि क्या होने चाहिए आपके अंदर योग येताक क्या रखनी क्या चाहिए आपको कि एथियापक बन सके मुख्य विषे के लिए आ यहां eligibility है वो और यह पर वर्यमान अधिमानी आ रहा था यानि यह जो है आपका optional है आपके पास compulsory नहीं है कि आपके पास जो B.A.D. हो M.A.D. हो यह आपकी वर्यमान है मतलब कुछ marks उनको मिलते हैं पांच प्रतिशत वह उसके लिए है तो सबसे पहले जाने लेते हैं गडित के लिए अगर mathematics से आप M.A. हैं या M.S.C. हैं तब आप इसमें apply कर सकते हैं eligible हैं PGT mathematics के लिए और यदि आपने M.A. नहीं किया हुआ तो आप गडित में आपने ग्रह अर्थशास्त्र होम एकोनॉमिक्स या ग्रह कला होम आट्स में आपने M.A किया हुआ है तो आप यहां पर भर्क सकते हैं अराम से उसके बाद अंग्रेजी है दोस्तों अंग्रेजी में आपका जो है अग्रेजी के अंग्रेजी के अंदर भी आपको है चाहिए में चाहिए इंग्लिश में आपको अगर आप इंग्लिश के जो यूपी पीजी की अधियापक बनने चाहते हैं उसके दीश ओनक्रेजी आप अग्राप Commerce के विद्यारति ही तो आपको U.S. अध्यास्त्र के अध्यापक बनना चाहते हैं तो आपको में चाहिए यहां फिर अगर आपके पास में अनिया तब भी उसके बादे दुस्तो नागरिक शास्त्र के तयारी दूस्तो आपको इसी चनल पर करवाई जाएगी संपूर्ण तयारी करवाई जाएगी आपको कुछ भी समगरी जो study material जो है कुछ भी जो चीजें हैं पढ़ने के लिए आपको कुछ भी बाजार से नहीं खरीदना है कोई coaching नहीं जोइन करनी है कुछ नहीं करना है सारी तैयारी आपको यहाँ पर करवाई जाएगी यहां आप में बिए मैं आपके पास ऑनलोष ऑनलोष वने करना के अंदर उसके बाज तिहास carrying वही है दोस्तो इतिहास में THAT छहिए है आपका history के अंदर और तीन वर्ष का जो BA honors है हिस्ट्री में वो आपके पास होना चाहिए इसे प्रकर से भुखोल का भी है दोस्तो MA चाहिए उसमें और MA नहीं है तो आपके पास BA honors चाहिए आपको जेग्राफी के अंदर मनोब ग्यान का भी से हैं है दोस्तो psychology में आपको MA चाहिए या फिर M.Ed. अगर आप psychology का देखेंगे तो इसमें एक M.Ed है अगर आपके पास MA नहीं है psychology में अगर आपके पास M.Ed किया हुआ है आपने B.Ed के जगा M.Ed भी किया हुआ है तो आप इसमें eligible हैं M.Ed वाले भी psychology में eligible हैं उसके पास sociology समासास्त्र है दोस्तों समासास्त्र में भी सेम है आपका यही है eligibility criteria MA होना चाहिए आपके पास या फिर तीन वर्ष का B.O. honors होना चाहिए sociology समासास्त्र के इंदर और बाकी यह दर जो यह है आपके पास B.Ed, M.Ed अगरा है तो आपको वर्याता दी जाएगी पांच प्रतेशा धंकों इसमें आपको दिये जाते है कि आपने कौन सा subject क्या होगा है कौन सा course क्या होगा है B.Ed क्या है M.Ed क्या है PhD क्या है में आपको चाहिए शिक्षा सास्त्र में M.Ed के साथ B.Ed अथवा B.Ed से आप देख सकते है तो दोस्तों यह कुछ जानकारी थी बेसिक जानकारी थी UP PGT के लिए यादि आप UP PGT की परिक्षा के तयारी करना चाहते हैं तो आपको जो मोटी मोटी जानकारी थी वो मैं आपको इस माध्यान से बता दी है जो पिसला नोटिफिकेशन जारी किया गया था 2022 में तो दोस्तों अब ही से आप जुड़ जाए अपनी तयारी के अंदर और गुड लग बैस्ट आफ लग दोस्तों आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिए बैल आकन प्रेस कर लिए ताकि आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे बहले आप तक पहुंच सके बहुत बहु वीडियो को और लुड़ झाली को लिए पार्ज आप ही जिए जाने वीडियो को लिए